नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide Guru पर। दोस्तों, आप इस वीडियो में साइंस का most important question set paper देख रहे हैं जो पूरी तरीके से फ्री है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपके लिए 1000 साइंस के MCQ questions के पीडीएफ भी दे दूंगा, आप डाउनलोड करके उन questions को याद कर लीजिएगा। चैनल पर रोज रात में साढ़े आठ बजे से साइंस की लाइव क्लास होती है, तो आप फ्री साइंस पढ़ने के लिए भी जुड़ सकते हैं। तो चलिए अभी हम शुरू करते हैं ये वीडियो। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर वन आपसे पूछा गया है, जो हम टूथपेस्ट करते हैं उस टूथपेस्ट को बनाने में किस रसायन का प्रयोग होता है, क्या उत्तर हो जाएगा? तो जो हम टूथपेस्ट करते हैं उस टूथपेस्ट को बनाने के लिए कैल्शियम कार्बोनेट का प्रयोग करते हैं। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बी ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, कैल्शियम कार्बोनेट का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। एक ही अणुसूत्र वाले विभिन्न यौगिकों को क्या कहा जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो एक ही अणुसूत्र वाले दो विभिन्न यौगिकों को समअवयवी कहा जाता है। Option number option number D यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, समअवयवी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। पॉलिथीन इनमें से किसका बहुलक है? क्या उत्तर हो जाएगा? पॉलिथीन जो है वो किसका बहुलक होता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? तो पॉलिथीन जो है एथिलीन का बहुलक है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए एथिलीन प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न, वायुयान की ट्यूब में कौन सी गैस भरी जाती है? क्या उत्तर हो जाएगा? वायुयान की ट्यूब में कौन सी गैस भरी जाती है? तो राइट आंसर हो जाएगा वायुयान की ट्यूब में हीलियम गैस भरी जाती है। ऑप्शन नंबर हीलियम प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न, पृथ्वी का पलायन वेग कितना होता है? राइट आंसर क्या है? पृथ्वी का पलायन वेग का मान कितना होता है? राइट आंसर क्या है? तो 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड पृथ्वी का पलायन वेग का मान होता है। ऑप्शन नंबर 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है option number C. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। जल का शुद्धिकरण कैसे किया जाता है? इनमें से राइट आंसर क्या है? जल का शुद्धिकरण इनमें से कैसे किया जाता है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो जल का शुद्धिकरण इनमें से किया जाता है क्लोरीनन के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, क्लोरीनन विधि के द्वारा जल का शुद्धिकरण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न, साधारण कांच निम्न में से किसका मिश्रण होता है? सही उत्तर क्या है? साधारण कांच किसका मिश्रण होता है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो साधारण कांच मिश्रण होता है silica, sodium silicate, calcium silicate, इन सभी का ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। लोलक की कलावधि किस पर निर्भर करती है? पेंडुलम जो होता है, पेंडुलम का आवर्तकाल कलावधि जो है किस पर निर्भर करती है? तो पेंडुलम की लंबाई पर उसकी आवृत्ति निर्भर करती है, उसकी कलावधि निर्भर करती है। ऑप्शन नंबर लंबाई प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है? ये रहा स्क्रीन पर क्वेश्चन है आपके सामने। किस विद्युत चुंबकीय तरंग की भेदन क्षमता सर्वाधिक होती है? इनमें से राइट आंसर क्या हो जाएगा?
तो विद्युत चुंबकीय तरंग जिसकी भेदन क्षमता सर्वाधिक होती है कौन सी है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? तो गामा किरण इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर है। गामा किरण की भेदन क्षमता जो है सर्वाधिक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया अगला प्रश्न। हाइड्रोफोबिया बीमारी में किसका टीका लगाया जाता है? राइट आंसर क्या है? हाइड्रोफोबिया बीमारी में किसका टीका लगाया जाता है? तो रेबीज का टीका लगाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। पानी से डर लगता है इस बीमारी के कारण हाइड्रोफोबिया में रेबीज का टीका लगता है, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। कच्चे सेब में कौन सा एसिड पाया जाता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? कच्चा सेब जो होता है उसमें कौन सा एसिड पाया जाता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? तो कच्चे सेब में मौलिक एसिड पाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। मौलिक एसिड प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। एलपीजी गैस के भराव के कारण लीकेज होने का पता चलता है। एलपीजी गैस में लीकेज का पता लगाना है तो उसमें क्या मिलाते हैं? राइट आंसर क्या है? तो इथाइल मरकाप्टाइन मिलाते हैं उसमें लीकेज का पता करने के लिए, जिससे गंध से पता चल जाता है कि एलपीजी गैस में लीकेज है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। इंसुलिन की कमी के कारण होने वाला रोग कौन सा है? इंसुलिन की कमी के कारण कौन सा रोग होता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो डायबिटीज रोग होता है इंसुलिन की कमी के कारण। ऑप्शन नंबर डायबिटीज प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बल्ब में निम्नलिखित में से किस गैस का प्रयोग करते हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बल्ब के अंदर ऑर्गन गैस का प्रयोग किया जाता है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर ऑर्गन और पारे की वाष्प कम दाब पर बल्ब के अंदर भरी होती है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है? ये रहा स्क्रीन पर क्वेश्चन है, मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा है? तो राइट आंसर है प्रमस्तिष्क। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग प्रमस्तिष्क है। राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। मानव शरीर में रक्तचाप निम्नलिखित के द्वारा नियंत्रित होता है। मानव शरीर में ब्लड प्रेशर इनमें से किसके द्वारा नियंत्रित होता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो एड्रिनल ग्लैंड के द्वारा मानव शरीर में ब्लड प्रेशर जो है, रक्तचाप जो है नियंत्रित होता है। सही उत्तर हो जाएगा एड्रिनल ग्लैंड इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वसा का संचयन कोशिका का कौन सा अंग करता है? राइट आंसर क्या है? हमारे शरीर में फैट जो जमा होता है वो कौन सा कोशिका अंगक जमा करता है? राइट आंसर क्या है? तो हमारे शरीर में फैट का संचयन जो है गोल्जी काय करता है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। गोल्जी काय प्रश्न का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। कोशिका में निम्न में से कौन सी पाचन थैली कहलाती है? बताइए कोशिका में इनमें से किसे पाचन थैली के नाम से जाना जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा लाइसोसोम इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पाचन थैली के नाम से लाइसोसोम को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। माता पिता के गुण उनकी संतानों में किसके द्वारा स्थानांतरित होते हैं? क्या उत्तर हो जाएगा? तो माता पिता के गुण उनकी संतानों में स्थानांतरित होते हैं क्रोमोसोम गुणसूत्र के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है उनके गुणसूत्रों के द्वारा उनके बच्चों में माता पिता के गुण स्थानांतरित होते हैं, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अनुवांशिकी की इकाई क्या है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए बतलाइए। अनुवांशिकी की इकाई क्या है? तो अनुवांशिकी की जेनेटिक की इकाई राइट आंसर हो जाएगा जीन, जेनेटिक कोड जीन के थ्रू पता किया जाता है, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जीन इस प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पादप कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? पादप कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो पादप कोशिका भित्ति सेलुलोज की बनी होती है, राइट आंसर हो जाएगा सेलुलोज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, काली मौत किसे कहा जाता है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? काली मौत किसे कहते हैं? तो चूहों से फैलने वाली बीमारी होती है प्लेग, एक प्रकार की महामारी होती है, प्लेग को काली मौत के नाम से जाना जाता है। राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए प्लेग सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पूछा गया है टीकाकरण के जनक के नाम से कौन जाना जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो टीकाकरण के जनक के नाम से एडवर्ड जेनर जाने जाते हैं। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा एडवर्ड जेनर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, निम्न में से कौन सा कवकीय रोग है? कवक से होने वाला रोग है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो कवक से होने वाला रोग इनमें से कौन सा है? तो राइट आंसर हो जाएगा दाद इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। कवक से होने वाला रोग इनमें से कौन सा है? तो दाद प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एडेनोलॉजी या एंडोक्रोनोलॉजी विज्ञान की शाखा है जिसमें किसका अध्ययन करते हैं? तो एडेनोलॉजी या एंडोक्रिनोलॉजी विज्ञान की वह शाखा है जिसमें किसका अध्ययन करते हैं? ग्रंथियों का, ग्लैंड्स का अध्ययन करते हैं। ऑप्शन नंबर ग्रंथि इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, निम्न में से सबसे छोटा फूल वाला पौधा कौन सा है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो सबसे छोटा फूल वाला पौधा इनमें से कौन सा है? तो राइट आंसर हो जाएगा वुल्फिया इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। सबसे छोटा फूल वाला पौधा वुल्फिया है और सबसे बड़ा वाला कौन सा है? रिफ्लेशिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन है, निम्न में से किस प्रकार के पौधे सूर्य प्रेमी कहलाते हैं? मतलब सूर्य की रोशनी को ज्यादा पसंद करते हैं। राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सूर्य प्रेमी पौधे कहलाते हैं हेलोफाइट पौधे। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। हेलोफाइट कैटेगरी के पौधे जो हैं सूर्य प्रेमी कहलाते हैं, अत्यधिक तीव्र धूप में भी अपने जीवन का निर्वाह कर लेते हैं ये पौधे। राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न है निम्न में से किस जीव को किसानों का मित्र कहा जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो किसानों का मित्र कहलाने वाला जीव इनमें से है केंचुआ। जमीन को छिद्रयुक्त करके जमीन के अंदर ऑक्सीजन भरपूर जा सके इसलिए ये किसानों का मित्र कहलाता है। ऑप्शन नंबर केचुआ प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव शरीर का सबसे बड़ा आंतरिक भाग कौन सा है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो मानव शरीर का सबसे बड़ा आंतरिक भाग मानव शरीर का यकृत, ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है यकृत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न, वह अंग जो मानव शरीर में पित्त उत्पन्न करता है उस अंग का नाम क्या है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो मानव शरीर में पित्त उत्पन्न करने वाला अंग यकृत है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों ये था तीस क्वेश्चन का साइंस का प्रैक्टिस सेट पेपर। पीडीएफ की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूँ। रोज रात में साढ़े आठ बजे साइंस की लाइव क्लास चैनल पर होती है, तो आप रोज रात में साढ़े आठ बजे लाइव क्लास पढ़ने के लिए हमारे साथ जुड़ सकते हैं। वीडियो आपने पूरा देखा है तो लाइक करना तो बनता ही है, वीडियो लाइक ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। फ्री वीडियो है, आपके दोस्त ज़रूर देखना पसंद करेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।